हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 8 नवंबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है इस वीडियो की, तो इसकी जो PDF है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम जो है उत्तर प्रदेश में प्रमुख झील और ताल ये कहाँ पर स्थित हैं इनको रिवाइज करते हैं। तो करेला व इतौजा झील ये कहाँ पे है? ये लखनऊ में है। नवाबगंज झील और कुंदरा समुद्र ये उन्नाव में है। बड़ा ताल गौखुर ये कहाँ पे है? ये शाहजहाँपुर में है। पयाग झील बहराइच में है। पार्वती व अर्गा ताल ये गोंडा में है। जिरगो व सिरसी जलाशय और टांडा डरती ताल ये कहाँ पे है? ये मिर्जापुर में है। भुगेताल व विसेथा ताल ये कहाँ पे है? ये रायबरेली में है। लिलौर झील ये बरेली में है। ठिठोरा झील और मुराय ताल ये कहाँ पे है? तो ये फतेहपुर में है। बेती, अजगरा और नैया झील ये कहाँ पे है? ये प्रतापगढ़ में। इसे हमने आपको कल भी रिवाइज कराया था। तो अगला देखते हैं यहाँ पे सुराहा ताल ये कहाँ पे है? बलिया में है। मोती और गौर झील ये रामपुर में है। शुक्रताल मुजफ्फरनगर में है। रामताल मेरठ में है। कीठम झील ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, आगरा में है। शेख झील जो कि राष्ट्रीय पक्षी विहार के रूप में विकासाधीन है, ये अलीगढ़ में है। गोविंद वल्लभ पंत सागर जो कि कृत्रिम झील है, ये सोनभद्र में है। अलवारा झील जो कि विदेशी पक्षियों का आगमन स्थल के रूप में जानी जाती है, ये कौशाम्बी में है। औंधी ताल कहाँ पे है? तो ये वाराणसी में है। और राजा का बांध, लौंधी व भोजपुर ताल ये कहाँ पे है? ये सुल्तानपुर में है। तो दोस्तों ये सभी वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो सभी को अच्छे से याद रखेंगे। चलिए अब शुरू करते हैं करंट अफेयर्स का सेशन। तो आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे All India Central Council of Trade Unions का अध्यक्ष चुना गया? तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, आशा देवी को। अगला है, हाल ही में प्रदेश में IT sector में कितने करोड़ रुपए के निवेश प्रस्तावों को कैबिनेट की मंजूरी दी गई है? तो सात हजार करोड़ रुपए की। दोस्तों उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट एट मंथ की अगर आपको PDF ebook डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इसकी PDF ebook डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर इसे डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों एक स्टूडेंट का कमेंट था कि जो डेली की PDF है, यानी कि जो अभी जैसे ये 8 नवंबर है या 7 नवंबर है, जो ये डेली की PDF है वीडियो की, ये आपको जो है फ्री प्रोवाइड कराई जाती है टेलीग्राम पे। और टेलीग्राम की जो लिंक है वो मैं आपको वीडियो के स्टार्ट में ही बताया कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ से आप टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए और जो डेली की PDF है वो आपको वहाँ पर दी जाती है, ठीक है। और ये जो PDF है इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो इस पर जो है आपको कुछ छोटा सा अमाउंट देना होगा और इसे आप डाउनलोड कर पाएंगे।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, ऑस्ट्रेलिया ने। अगला है, हाल ही में खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग के सचिव के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट होगा डी, यहाँ पे करेक्ट होगा संजीव चोपड़ा। अगला है, हाल ही में किसे फिक्की के अगले अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया? तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, शुभ्रकांत पांडा को। अगला है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने नई दिल्ली में शिल्प समागम 2022 का उद्घाटन किया? तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने। अगला है, हाल ही में केरल के किस शहर में 4 नवंबर 2022 को urban mobility India conference and expo का पंद्रहवां संस्करण शुरू हुआ है? तो केरल के कोची में ये शुरू हुआ है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट होगा। अगला है, हाल ही में किसे फ्रांसीसी सरकार द्वारा सेवेलियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों ये कर्नाटक की गायक हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट होगा बी अरुणा साईराम। इनको जो है फ्रांसीसी सरकार द्वारा सेवेलियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला है, कौन सी भारतीय फर्म मंगोलिया की पहली ग्रीन फील्ड रिफाइनरी का निर्माण करेगी? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी करेक्ट होगा, Megha engineering and infrastructure limited. ये जो है मंगोलिया की पहली ग्रीन फील्ड रिफाइनरी का निर्माण करेगी। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा प्रदेश को वन ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने के प्रस्ताव को प्रस्तुत किया गया? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट होगा, उत्तर प्रदेश। दोस्तों 6 नवंबर 2022 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रदेश को वन ट्रिलियन डॉलर, कितने की, वन ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने के लिए जो प्रस्ताव है वो प्रदेश के मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्र के समक्ष प्रस्तुत किया गया और इसके बाद ही इसे जो है जल्द ही कैबिनेट में रखा जाएगा। प्रदेश को वन ट्रिलियन यानी कि एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने के लिए सरकार 2027 तक 40 लाख करोड़ रुपए की धनराशि खर्च करेगी। इस बात को याद रखेंगे, एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने के लिए 2027 तक जो लक्ष्य रखा गया है कि 40 करोड़ रुपए की धनराशि खर्च करनी होगी, जिसके अंतर्गत यह धनराशि बुनियादी ढांचा, स्वास्थ्य, न्यायिक प्रणाली, शिक्षा, भारी उद्योग आदि पर खर्च की जाएगी। सरकार के अनुसार वन ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था पाने के लिए सालाना विकास दर जो है वो 30 से 35 प्रतिशत तक बढ़ानी होगी, तभी जो है वन ट्रिलियन की डॉलर की जो अर्थव्यवस्था है वो यूपी की हो सकती है। तो यहाँ से याद रखेंगे आप कि एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने के प्रस्ताव को जो है प्रस्तुत किया गया है अभी किस राज्य में, तो ये उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संस्थान के वैज्ञानिक चाइल्ड रोबोट तैयार कर रहे हैं? ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट होगा, आईआईटी कानपुर। दोस्तों आईआईटी कानपुर के जो वैज्ञानिक हैं, जो शोध करता है, वो जो है ऐसे रोबोट पर काम कर रहे हैं जो कि बच्चों का दोस्त साबित होगा। यानी कि दोस्तों क्या है कि आज के समय में अगर देखा जाए तो जो बच्चे हैं वो डिजिटली चीज़ों से, जैसे मोबाइल है, लैपटॉप है, टैबलेट है, इनसे ज़्यादा खेलना पसंद करते हैं। इसके अलावा घरों में देखा जाए तो आमतौर पर संख्या भी कम होती है, जिसकी वजह से जो बच्चे हैं उनका सहारा क्या होता है, तो ये इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें ही उनका सहारा होती है, जैसे मोबाइल हो गया, टैबलेट है और लैपटॉप वगैरह, तो ये सारी चीज़ें। तो ऐसे में जो आईआईटी कानपुर के वैज्ञानिक हैं उन्होंने क्या किया कि वो ऐसे रोबोट पर काम कर रहे हैं जो कि बच्चों के साथ खेलेगा, हंसेगा और जिज्ञासा शांत कर उनकी किताबी ज्ञान में भी जो है उनकी सहायता करेगा। ठीक है, इससे उनका विकास भी होगा। तो ऐसा रोबोट बनाया जा रहा है जो कि बच्चों का कह सकते हैं दोस्त साबित होगा। संस्थान के मैकेनिकल इंजीनियरों की टीम इसका निर्माण कर रही है और इसे नाम क्या दिया जाएगा, तो चाइल्ड रोबोट जो है इसको नाम दिया गया है। विशेषज्ञ रोबोट में छः वर्ष से लेकर के बारह वर्ष तक की आयु के बच्चों व शैक्षिक स्तर को ध्यान में रखकर प्रोग्रामिंग तैयार कर रहे हैं, ताकि बच्चों की जिज्ञासा शांत करने के साथ साथ उनके मनोभाव को समझकर समाधान भी दिया जा सके। तो ये चीज़ आप यहाँ से याद रख सकते हैं कि जो आईआईटी कानपुर के शोधकर्ता हैं वो एक विशेष तरह का जो रोबोट है वो तैयार कर रहे हैं और वो जो रोबोट है वो किस लिए होगा, तो बच्चों के लिए वो जो है कह सकते हैं कि दोस्त की तरह साबित होगा, बच्चों के साथ खेलेगा, हंसेगा और सारे काम जो है वो बच्चों के साथ कर सकेगा। तो इस तरह का जो रोबोट है वो कौन बना रहा है, तो आईआईटी कानपुर के शोधकर्ता। ये चीज़ आप यहाँ से याद रखेंगे। अगला है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में हजारों साल पुराने दुर्लभ प्रागैतिहासिक शैल चित्र मिले हैं? तो ये जो शैल चित्र हैं ये मिले हैं चित्रकूट में, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा। और यहाँ पर जो आप इमेज देख रहे हैं, यहाँ पर ध्यान से देखेंगे, ये देखिए आप यहाँ देख सकते हैं ये एक चित्र है, इसके अलावा ये देख सकते हैं ये भी चित्र है, और यहाँ पर आप देखेंगे ये एक चित्र है। तो ये जो चित्र हैं ये कहाँ पे पाए गए हैं, तो उत्तर प्रदेश के चित्रकूट में ये चित्र पाए गए हैं। दोस्तों चित्रकूट के झांसी मिर्जापुर राष्ट्रीय राजमार्ग 35 के किनारे स्थित भौरी का पहाड़, एक पहाड़ है, इसका नाम है भौरी का पहाड़। तो यहाँ पर जो है दुर्लभ प्रागैतिहासिक शैल चित्र मिले हैं, जिन्हें इतिहासकार हजारों साल पुराने होने का दावा कर रहे हैं। अब ये जो शैल चित्र है ये कहाँ पे है, ये तो आपने देखा कि चित्रकूट में भौरी के पहाड़ पर है। तो जो पहाड़ है उसकी ऊंची चोटी पर गुफाएं हैं, ठीक है, तीन गुफाएं हैं। तो वहां पर जो है एक गुफा है उसमें ये चित्र पाए गए हैं। गुफा में प्रवेश करते ही एक बड़े शैल चित्र में हिरण का जो चित्र है वो देखने को मिलता है। एक बड़ी शिला के नीचे और प्राकृतिक छत में बड़ी संख्या में शैल चित्र मिले हैं। इन शैल चित्रों की जो संख्या है वो है तीस, यानी कि जो एक गुफा है प्रवेश करते ही तो उसमें हिरण का चित्र अंकित है। इसके अलावा वहां पर जो यानी कि तीन से चार गुफाएं हैं उस पहाड़ पे ऊपर, तो वहां पर जो है कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो तीस, लगभग तीस के आसपास चित्रों की संख्या मिली है। इन चित्रों में विशेष रूप से हिरण का चित्र है, बकरी का है, धनुषधारी मनुष्य का है, कुत्ता का है, गाय, घोड़े का चित्रण है।
दूसरे शिलाखंड में विविध प्रकार के 18 चित्र हैं। एक साथ तमाम धनुषधारी बाण लिए मनुष्यों के प्रागैतिहासिक शैल चित्र मिली है। तो ये आप समझ सकते हैं कि हाल ही में हजारों साल पुराने जो शैल चित्र हैं वो कहाँ पर मिले हैं, तो चित्रकूट में ये मिले हैं। भौरी का पहाड़ है तो वहाँ पर जो है ऊंची चोटी पर गुफाएं हैं, उनमें ये चित्र मिले हैं। ठीक, यहाँ पर आपने इमेज भी देखी कि किस तरह के चित्र हैं, तो ये आप देख सकते हैं चित्र हैं। इसके अलावा और भी चित्र हैं, क्योंकि चित्रों की संख्या कितनी है तो वो तीस है। यहाँ पे एक बड़ी शिला है जिसमें प्राकृतिक छत में चित्र चित्र बने हुए हैं, तो वहाँ पर तीस है और आप देख सकते हैं दूसरे शिलाखंड में भी अठारह चित्र पाए गए। तो कुल मिलाकर के ये जो शैल चित्र हैं ये प्रागैतिहासिक काल के हैं और हजारों साल पुराने ये जो है बताए जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट होगा, सात नवंबर को। दोस्तों हर साल कैंसर के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए भारत में सात नवंबर को कैंसर राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस मनाया जाता है। ये जो दिवस है घोषित कब किया गया था? तो पहली बार 2014 में ये घोषित किया गया था। और सात नवंबर को दोस्तों क्या होता है, सात नवंबर को ही ये क्यों घोषित किया गया था? तो सात नवंबर को नोबेल पुरस्कार विजेता मैरी क्यूरी की जयंती है, इन्हीं की जयंती के अवसर पर जो है इसको चुना गया है। ठीक है, सात नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस। दोस्तों जो मैरी क्यूरी हैं, मैरी क्यूरी के कार्यों से कैंसर के इलाज के लिए रेडियोथेरेपी का विकास हुआ था। भारत में राष्ट्रीय कैंसर नियंत्रण जो कार्यक्रम है उसकी शुरुआत 1975 में की गई थी। तो यहाँ से आप सारी बातें याद रखेंगे कि राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है, तो सात नवंबर को ये मनाया जाता है। और सात नवंबर को क्यों मनाया जाता है, तो जो नोबेल पुरस्कार विजेता है मैरी क्यूरी, इनकी जयंती के अवसर पर ये जो दिवस है वो मनाया जाता है। ठीक, याद रखेंगे। और ये भी यहाँ पे याद रखेंगे कि भारत में राष्ट्रीय कैंसर नियंत्रण कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी, तो 1975 में ये हुई थी। दोस्तों एक यहाँ से बात याद रखेंगे कि जो ये दिवस है ये तो राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस है, लेकिन अगर ये कहा जाए कि वर्ल्ड कैंसर डे यानी कि विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है, तो वो अलग होता है, याद रखेंगे वो मनाया जाता है चार फरवरी को। चार फरवरी को मनाया जाता है कौन सा? विश्व, याद रखेंगे विश्व कैंसर दिवस, ये जो है चार फरवरी को मनाया जाता है। और राष्ट्रीय कैंसर दिवस अगर पूछा जाए तो सात नवंबर को। अगला है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने लखपति दीदी योजना का शुभारंभ किया? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट होगा, उत्तराखंड सरकार ने। दोस्तों उत्तराखंड के जो चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी, इन्होंने जो है अभी क्या किया है, चार नवंबर 2022 को देहरादून में लखपति दीदी मेले का उद्घाटन किया है। ठीक है, यहाँ से याद रखेंगे लखपति दीदी मेले का उद्घाटन किया और इसका उद्देश्य क्या था मेले का, तो राज्य की महिलाओं को सशक्त बनाना इसका उद्देश्य था। अब ये जो मेला था यहाँ पर मुख्यमंत्री ने 4 नवंबर को ही लखपति दीदी योजना का भी शुभारंभ किया। योजना के तहत उत्तराखंड सरकार की ग्रामीण विकास विभाग की योजना 2025 तक स्वयं सहायता समूह की एक लाख पच्चीस हजार महिलाओं को लखपति बनाने की है। ठीक, यानी कि इस योजना के तहत ये लक्ष्य रखा गया है कि साल 2025 तक जो है एक लाख पच्चीस हजार महिलाओं को लखपति बनाया जाएगा। तो ये चीज़ आप यहाँ से याद रखेंगे। अगर ये पूछा जाता है कि लखपति दीदी योजना किस राज्य से संबंधित है तो उत्तराखंड से। अगर ये पूछा जाए कि लखपति दीदी मेला किस राज्य से संबंधित है तब भी आपका आंसर होगा उत्तराखंड। ठीक, तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे। और लखपति दीदी योजना के तहत क्या है तो 2025 तक 1.25 लाख महिलाओं को जो है लखपति बनाया जाएगा, ये लक्ष्य रखा गया है। अगला क्वेश्चन है, इसरो किस देश के सहयोग से मून के शैडो साइड पर यानी कि दक्षिणी ध्रुव पर खोज करने की योजना बना रहा है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट होगा, जापान के साथ। दोस्तों भारतीय जो अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन है ISRO, Indian Space Research Organisation, तो ये जो है चंद्रमा और मंगल पर मिशन के बाद अब जापान की अंतरिक्ष एजेंसी के सहयोग से मून के डार्क साइड की खोज की तैयारी में है। प्रारंभिक योजनाओं के अनुसार भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा निर्मित एक मून लैंडर और एक रोवर को मून के साउथ पोल यानी कि दक्षिणी ध्रुव के पास नियोजित लैंडिंग एक जापानी रॉकेट की मदद से कराई जाएगी। ठीक, तो ये चीज़ यहाँ से रखेंगे कि चंद्रमा का जो साउथ पोल है, दक्षिणी ध्रुव है, उस पर जो है अब इसरो किसके साथ, तो जापान की अंतरिक्ष एजेंसी के सहयोग से वहां पर जो है जाने की तैयारी कर रहा है। अब दोस्तों याद होगा आपको कि साल 2019 में, आज से तीन साल पहले, इसरो ने जो है एक मिशन था चंद्रयान टू, चंद्रयान टू जो है मिशन वो लॉन्च किया था इसरो ने। और क्या था, तो जो चंद्रमा है इसके साउथ पोल पर जो है अपना जो लैंडर था विक्रम नाम का, उसे भेजने की जो है क्या की थी, योजना बनाई थी, आपको याद होगा। लेकिन क्या हुआ कि वो जो सॉफ्ट लैंडिंग है हो नहीं पाई थी, वो जो है क्रैश हो गया था। तो लेकिन क्या था कि अभी तक जो चंद्रमा का साउथ पोल है यहाँ पर कोई भी देश जो है नहीं पहुँचा है, यहाँ पर किसी भी देश का जो लैंडर है वो वहाँ पर नहीं लैंड किया है। तो ये भारत ने किया था, अगर हो जाता तो भारत ऐसा पहला देश बन जाता जो कि चंद्रमा के साउथ पोल पर लैंडिंग कराई है। सॉफ्ट लैंडिंग कराने वाला ये देश दुनिया का पहला देश बन जाता। तो अभी जो है भारत ने फिर से जो जापान की अंतरिक्ष एजेंसी है उसके साथ चंद्रमा के साउथ पोल के पास जो है जापानी रॉकेट की मदद से लैंडिंग कराने की जो योजना है वो बनाई जा रही है। तो ये चीज़ यहाँ से याद रखेंगे जापान के साथ। अगला है, एक कैलेंडर वर्ष में 1000 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट होगा, सूर्य कुमार यादव। यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं। दोस्तों जो स्टार भारतीय बल्लेबाज हैं सूर्य कुमार यादव, ये 6 नवंबर 2022 को एक कैलेंडर वर्ष में 1000 टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए। उन्होंने मेलबर्न में जिम्बाब्वे के खिलाफ भारत के अंतिम सुपर 12 चरण मैच में ये उपलब्धि हासिल की है। उन्होंने 25 गेंदों में 6 चौके लगाए और 4 छक्के लगाए, जिसकी मदद से उन्होंने इकसठ रन बनाए हैं। इस साल 28 पारियों में सूर्य कुमार ने चवालीस दशमलव छह की औसत से 1026 रन बनाए हैं।
तो यहाँ से याद रखेंगे कि साल 2022 की अगर हम बात करते हैं, यानी कि एक कैलेंडर वर्ष में सबसे ज़्यादा टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय जो रन है वो किसने बनाई है, तो ये बनाई है सूर्य कुमार यादव ने, यानी 1000 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की अगर हम बात करें रन बनाने वाले, तो ये जो है पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं। ठीक है, इस कैलेंडर वर्ष की बात यहाँ पे की जा रही है, तो इनका नाम याद रखेंगे सूर्य कुमार यादव का। अगला है, शिक्षा मंत्रालय किस तारीख को जनजातीय गौरव दिवस मनाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट होगा, 15 नवंबर को। दोस्तों शिक्षा मंत्रालय, यहाँ से याद रखेंगे, शिक्षा मंत्रालय देश भर के स्कूलों और उच्च शिक्षण संस्थानों में 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस मनाएगा। 2021 में केंद्र सरकार ने बहादुर आदिवासी स्वतंत्रता सेनानियों की स्मृति में 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में घोषित किया था। और दोस्तों 15 नवंबर को किसकी जयंती है? तो 15 नवंबर को जो है स्वतंत्रता सेनानी, समाज सुधारक और देश के सम्मानित आदिवासी नेता बिरसा मुंडा की जयंती है। तो इन्हीं की जयंती के अवसर पर जो है जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया जाएगा। और 2021 में इस दिवस की जो है घोषणा हुई थी, यानी 2021 में इस दिवस को जो है शुरू किया गया था। तो याद रखेंगे आप यहाँ से सारी बातें कि जो जनजातीय गौरव दिवस है ये कब मनाया जाता है, तो 15 नवंबर को। जनजातीय गौरव जो दिवस है ये किसकी जयंती के अवसर पर, तो याद रखेंगे बिरसा मुंडा की जयंती के अवसर पर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपलब्धियों और विरासत पर लिखी गई दो पुस्तकों का विमोचन किया गया? ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट होगा, संयुक्त अरब अमीरात में। दोस्तों नवंबर 2022 में कौशल विकास और उद्यमिता राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने दुबई में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपलब्धियों और विरासत पर लिखी गई दो पुस्तकों का विमोचन किया। अब ये जो दो पुस्तकें थी वो कौन-कौन सी हैं, तो पुस्तकों के नाम याद रखेंगे, Modi at the rate twenty dreams meet delivery, ये एक पुस्तक है। इसके अलावा एक पुस्तक ये है heartfelt the legacy of faith, एक ये पुस्तक है। तो ये दो पुस्तकें हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जो है आधारित, उनकी उपलब्धियों और विरासत पर लिखी गई। तो इनको जो है अभी इनका विमोचन किया गया है कहाँ पे, दुबई में। पुस्तकों का विमोचन विश्व सद्भावना N I D foundation Dubai chapter के एक कार्यक्रम में किया गया। तो याद रखेंगे आप, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी जो है देश के बाहर यानी दुबई में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपलब्धियों पर जो दो पुस्तकें हैं उनका विमोचन किया गया। दोस्तों दुबई से संबंधित आप क्वेश्चन याद रखेंगे, अभी एग्जाम में पूछा भी गया था, याद होगा आपको, अभी जो है एक एग्जाम हुआ था, शायद ये क्वेश्चन दुबई से पूछा गया था पेट के एग्जाम में या फिर आपका जो यूपी पीसीएस का एग्जाम हुआ था वहां पे। कौन सा क्वेश्चन कि दुनिया की पहली पेपरलेस सरकार कौन सी बनी, तो याद रखेंगे आप यूएई। यूएई जो है ये दुनिया की पहली पेपरलेस सरकार है। इसके अलावा याद रखेंगे दुनिया की सबसे जो खूबसूरत इमारत है वो कहाँ पे है, तो वो जो है दुबई में स्थित है, म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर, इसको भी आप याद रखेंगे। इसके अलावा दुनिया में भारत के बाहर पहला आईआईटी जो है कहाँ पे स्थापित किया गया, तो वो भी कहाँ पे स्थापित किया गया, यूएई में स्थापित किया गया।
इसके अलावा दोस्तों याद रखेंगे कि गोल्डन वीजा शुरू करने वाला पहला देश कौन सा है? तो गोल्डन वीजा शुरू करने वाला देश है संयुक्त अरब अमीरात। और एक और याद रखेंगे कि होप मिशन जो है ये किससे संबंधित है? तो होप मिशन जो है ये संयुक्त अरब अमीरात से संबंधित है और ये मंगल ग्रह के लिए जो है इसको लॉन्च किया गया था। ठीक, तो ये संयुक्त अरब अमीरात से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि याद रखेंगे। अगला है, हाल ही में किन दो देशों के बीच विजिलेंस विजिलेंट स्टॉर्म सैन्य अभ्यास की शुरुआत हुई है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे भी करेक्ट होगा, अमेरिका और दक्षिण कोरिया के बीच। दोस्तों अमेरिका और दक्षिण कोरिया ने अपने सबसे बड़े संयुक्त सैन्य हवाई अभ्यासों में से एक ऑपरेशन विजिलेंट स्टॉर्म की शुरुआत की है। पाँच दिनों तक चलने वाला ये जो अभ्यास है इसमें दोनों देश मॉक हमले का अभ्यास कर रहे हैं। तो याद रखेंगे विजिलेंट स्टॉर्म ये जो संयुक्त सैन्य अभ्यास है किन दो देशों के बीच है? तो अमेरिका और दक्षिण कोरिया के बीच ये संयुक्त अभ्यास होता है। तो दोस्तों ये थे 8 नवंबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल की वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो यह है कल की वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था कि हाल ही में किस देश ने दुनिया की सबसे लंबी यात्री ट्रेन चलाने का रिकॉर्ड बनाया? ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी करेक्ट था, स्विट्जरलैंड। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे रोज कहता हूँ कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने new Jim Corbett new Jim Corbett विकसित करने का निर्णय लिया? यहाँ पर जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और दोस्तों सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर क्या करो। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जो वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.